जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, अगर आपके साथ ये चार चीज़ होती है जैसी मैं बताऊँगी तो आप माँ काली के सच्चे भगत हो। आप इस तरीके से पता लगा सकते हो अपने आप को कि आप माँ काली के सच्चे भगत हो या नहीं। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलती रहेगी जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता है, माता काली के अन्य भक्त हैं जो माँ काली को, माँ कालिका को पूजते हैं, ठीक है। अब कुछ लोगों के मन में ये डाउट रहता है कि हम पूजा पाठ तो काफ़ी ज़्यादा कर रहे हैं, जाप भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, पर हमें ये नहीं पता कि हमारी पूजा पाठ वहाँ तक जा भी रही है, नहीं जा रही, या फिर हम माँ के सच्चे भक्त हैं या नहीं हैं, और हमारी माँ सुनती क्यों नहीं है, हम किसी भी कार्य के लिए बोलते हैं हमारा कार्य नहीं होता। तो इनके पीछे भी कुछ ना कुछ वजह होती है जिस वजह के कारण आपके ये काम भी रुक जाते हैं। तो अगर आप माता काली के सच्चे भगत होंगे, माँ काली को सच्चे मन से सच्चे दिल से पूजते हो, तो समझ लो आप माता काली के सबसे ज़्यादा प्रिय और सच्चे भगत हैं। सबसे पहली चीज़ सबसे पहली चीज़ ये है दोस्तों कि सबसे पहले नंबर पे जब आप माता काली की पूजा पाठ करने लगेंगे तो आपको एक महीने के अंदर अंदर ही माँ काली के दर्शन होने लगेंगे। यदि आप लोगों को माँ काली के दर्शन होते हैं तो समझ लो कि माता काली के आप सच्चे भगत हो, क्योंकि माँ काली के दर्शन हर किसी को नहीं होते। दर्शन उसी व्यक्ति को होते हैं जो माता काली का सबसे ज़्यादा प्रिय होता है और सबसे ज़्यादा सच्चा भगत होता है। उनको ही माता काली सपने के माध्यम में दर्शन देती रहती हैं। तो अगर आपको भी दर्शन होते हैं माता काली के तो आप भी माँ काली के सच्चे भगत हो। और दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ ये है कि माँ काली की आप लोग टाइम टेबल से पूजा पाठ करते हो और वो भी कंटिन्यू करते हो। ये नहीं कि एक दिन छोड़ दिया दूसरे दिन जोत जला ली, यानी कि जब मन में आया तो जोत जला दी, भोग लगा दिया, बाकी जिस दिन मन में नहीं आया तो ना करी पूजा, ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। यदि आप सच्चे भगत होंगे तो माता काली को आप तीनों टाइम का भोग देंगे, सुबह का, दोपहर का, शाम का, और यहाँ तक कि लोग बाग रात का भी देते हैं बारह बजे के बाद। चार टाइम का माँ काली को भोग लगाया जाता है।
तो अगर आप लोग भी माता काली की पूजा पाठ कंटिन्यू करते हैं और वो भी सुबह नहा धो के अच्छे से ध्यान के माध्यम में माँ काली के बैठते हैं तो आपको ऐसा एहसास भी होता होगा, महसूस भी होता होगा कि माँ काली की शक्ति आपके पास है। यदि आप लोग ऐसा करते हैं तो आप एक माता काली के सच्चे भगत हैं, क्योंकि ये जो गुण होते हैं सच्चे भगत में ही होते हैं, नकली भगत में कभी ये गुण नहीं होंगे। मैंने जैसा आपको बताया कि कभी मन में आई तो पूजा कर ली, कभी मन में नहीं आई तो ना भी करी, ये सब चीज़ें इस चीज़ में नहीं चलती है। अगर तुम्हें कुछ पाना है तो कंटिन्यू सेवा पूजा पाठ करनी होती है, तब जाके तुम अपनी लाइफ में सक्सेस होते हो। और तीसरी चीज़ ये है कि कभी भी कभी भी जीवन में किसी भी सामने वाले व्यक्ति का बुरा ना करना, ना चाहना। समझ रहे हो? बहुत से व्यक्ति होते हैं, थोड़ा सा कुछ क्या मान लो सौ परसेंट में बीस परसेंट भी उनको कुछ प्राप्त हो जाता है तो वो ज़्यादा उछलने लगते हैं, सोचते कि हमें बहुत चीज़ प्राप्त हो गई है, अब हम ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, यानी कि अपने एटीट्यूड में आ जाते हैं। तो ऐसे व्यक्ति ज़्यादा दिन नहीं टिकते, फिर वो नीचे गिरते हैं। हमेशा अगर आप भगत सच्चे हो तो आप कभी भी जीवन में किसी का बुरा ना चाहोगे, ना कभी करोगे। अगर आप सच्चे भगत हो, सच्चे भगत में ही ये गुण होते हैं। यदि आप में ये गुण हैं तो आप माता काली के सबसे सच्चे भगत हो। और चौथी चीज़ ये है दोस्तों कि आप लोग माता काली को जब पूजते हैं तो पूजते वक्त आप लोगों को ऐसा लगता है कि आपके आसपास माता काली की शक्ति विराजमान है। यानी कि आप पूजा करते हैं, जब आपको ऐसा लगता है, जब आप जाप करते हैं तब आपको ऐसा लगता है, खुद अपने आप महसूस हो जाता है सच्चे भक्तों को। सच्चे भक्तों की बता रही हूँ मैं आप लोगों को बात कि सच्चे भक्तों को अपने आप ही महसूस हो जाता है कि हाँ उसके पास माँ काली की शक्ति है। और यदि वो कोई क्वेश्चन भी माँ काली से पूछता है तो उसका आंसर भी माता काली उसे दिल में बोल के बता जाती है, यानी कि उसके दिल में से आवाज़ आ जाती है कि ये ऐसे नहीं वैसे होता है। तो वो ही सच्चा भगत माता काली का कहलाता है जिसके अंदर ये चार चीज़ें होती है। और वो चार चीज़ें उन्हीं व्यक्तियों के अंदर होती है जो माता काली के सबसे ज़्यादा प्रिय होते हैं भगत, और जो सच्चे भगत होते हैं उनको ही ये चार चीज़ें होती हैं, बाकी हर किसी को ये नहीं होती। मान लो इस बात को कि कितने भक्त हैं माता काली के जो सच्चे होते हैं, उनके साथ ही ये सब होता है। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को बिल्कुल अच्छे से समझा दिया है और अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें। जय माँ काली, ओम नमः शिवाय।